हाई फ्रेंट्स आज का हमारा रिजाइन ये बहुत ही प्यारा सा ये रोस का पैटरन है आप इसको बच्चों की स्वेटर में और बड़ों की स्वेटर में दोनों में यूज कर सकते हैं इसमें हम 61 फंदे लेंगे तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं मेले में इने दो रो बना ली है पहले हम साथ फंदे ब्लैक से बुन लेंगे तो तीन चाग वांचे साथ साथ फंदे ब्लैक से फिर दूसरे दागा जोइन करेंगे रेड फंदे से एक फंदा बुनेंगे और दस फंदे जो है हम आज रख दγके से बुनेंगे दस फंदे हमारे प्लैक धाग से बिनेगे दस बंदे बनाने के बाद तीन पंदे र्यड वर 2 फंदे ब्लैक एक फंदा रेड फिर नौफंदे ब्लैक से तीसा दाग जोइन करेंगे तीन गरीन कलर से बनाएंगे और सोला हम ब्लैक कलर से बना लेंगे फिर एक गरीन से बनाएंगे और साथ फंदे जो है हम ब्लैक से बनाएंगे सेकेंड रोब साथ जो हमने ब्लैक से बने हैं दो ग्रीन बनेंगे फिर बारा जो है ब्लैक है एक ग्रीन दो हम ब्लैक से बनेंगे तीन हम ग्रीन बुनेंगे, पांच हम ब्लैक धाके से बुनेंगे, पांच ब्लैक के बार, एक हम ग्रीन बुनेंगे, और तीन ब्लैक, फिर दो रैड, यहाँ पर तीन ब्लैक हमने बुन लिये हैं, फिर दो रैड, एक ब्लैक, दो रैड, दो रैड बुनने के बाद एक ब्लैक, फिर से दो रैड, पांच ब्लैक, तीन रैड, एक ब्लैक, फिर तीन रैड और पांच ब्लैक, आप देख सकते हैं, इस वीडियो में भी आपको बहुत ईजली आपको में उपर शो हो रहा होगा, कि यह किस तरह से बुन्या है, यह हमारी थर्ड रो है, चार हमने ब्लैक फंदे बुन लिए हैं, तीन फंदे रैड, दो ब्लैक, एक रैड, फिर एक ब्लैक, फिर दो रैड, चार ब्लैक, एक रैड, तीन ब्लैक, एक रैड और एक ब्लैक, एक ब्लैक, एक ब्लैक गुनी के पाद फिर दो रैड, दो ब्लैक, फिर दो ग्रीन, 6 ब्लैक, 6 ब्लैक बुनने के पाद 4 ग्रीन और 12 ब्लैक से बुनने हैं, यह हमारी थर्ड रो है, 12 जो हमारे फंदे ब्लैक से बुननेंगे, फिर 3 ग्रीन और 7 ब्लैक से, आप देख सकते हैं, साथ ही साथ में पैटर्न उपर फ्लैश हो रहा है, तो आप इस से अगर आप कहीं पर कन्फ्यूज होते हैं, तो आप इसको रीपीट करके वीडियो देख सकते हैं, रोफ तीन ब्लैक, फोर रैड, वो रेड, वन ब्लैक, टू ग्रीन, बारा ब्लैक, बारा ब्लैक बुर्ने के बाद, एक ग्रीन, नौ ब्लैक, तीन ग्रीन, नौ ब्लैक बुर्ने के बाद, ये हमारे नौ फंदे हो गए हैं, फिर तीन ग्रीन, पिर एक ब्लैक, फिर दो रेड, आ घक ब्लैक, बना, एक ब्लैक, बना, फिर दो रेड, फिर शार ब्लैक, फिर बलैक, फिर ऑर बन रेड, 3 black 1 red 1 black 3 red 1 3 black 1 red 1 black फिर 3 red लास्ट के 4 फंदे जो है black से बनेंगे यह हमारी 4th row भी complete होगी है इतना सा pattern बन चुका है 5th row 4 black, 3 red, 1 black फिर 2 red 1 black 2 red 6 black 6 black 6 black के बाद 2 red 5 black 6 black 3 red 1 black 1 black 3 red 1 black 4 red 4 red 4 red 2 black 1 black 2 black 1 black एक सब्सक्राइब एक जर सेंगे ऐन ayam ग्रीन को लिए हम ना झेंक पार एक डो वना टिनल गोना फिर दो के जो दो फंदे हैं वो ब्लैक ही बनेंगे इस तरह से ये रो भी हमारी कम्प्लीट होगी है फिफ रो शिक्स टो पहले दो है ये ब्लैक ही बनेंगे दागे को ट्विस्ट करके साथ फंदे जो है हम रेड बुनेंगे सेवें ड्रेड के बाद एक ब्लैक दो ग्रीन छे जो है ब्लैक फंदे बनेंगे ये हमारे छे फंदे होके हैं तीन जो है ग्रीन से बनेंगे एक ब्लैक और साथ फंदे फिर से रेड बनेंगे साथ फंदे रेड बनेंगे वर अब हमारे पांच फंदे जो है ब्लैक से बनेंगे और एक फंदा ग्रीन दो ब्लैक ग्रीन के बाद दो ब्लैक तीन फंदे रेड और तीन फंदे ब्लैक फिर ये हमारे तीन फंदे रेड दो फंदे तीन फंदे ब्लैक दो रेड फिर चार फंदे ब्लैक तीन फंदे रेड एक ब्लैक चार फंदे रेड और फिर चार फंदे ही लास्ट के जो है हमारे ब्लैक दागे से बनेंगे यह हमारी स्क्स थ्रों कंप्लीट हो गी है सैवन थ्रों पेला फंदा हमारा ब्लैक बनेंगा फिर तीन फंदे ग्रेन ब्लैक को ट्विस्ट करके चार फंदे रेड चार फंदे रेड और आट फंदे अब हमारे ब्लैक से बनेंगे यह हमारे साथ बंदे ब्लैक फे एक साथ रेड एक ब्लैक दो ग्रीन नौ ब्लैक चार रेड एक ब्लैक के पाद तीन ग्रीन पांच ब्लैक एक ग्रीन 2 black 3 red अगर आपको समझ कहीं पर confusion होती है तो आप इस वीडियो को repeat में देख सकते हैं 3 black 3 red के बाद 3 black फिर 2 red एक लास्ट वाला black अब हम प्रो एट में आगे हैं 4 फंदे हमारे black बनेंगे फिर 2 फंदे red एक black 3 फंदे red एक black फिर 2 फंदे green से और 7 फंदे जो हमारे 2 फंदे green के बाद 7 फंदे black से अगर आपको कहीं पर भी confusion होती है तो आप इसको चेक कर सकते हैं चार red एक black तीन red पांच black एक green दो black एक green दो black एक green फिर छे red चार black एक black एक black दो black इसी तरह से दो black फिर 9 फंदे रो में तीन black तीन green दो black चार चार रड़ शे black चार रड़ एक black दो green एक black और दो red और एक black के बाद दो रेड़, एक ब्लैक, तो एक तीन ब्लैक के बाद, तीन रेड, तीन ब्लैक के बाद, छे ब्लैक, फिर दो ग्रीन, एक ब्लैक, दो रेड, एक ब्लैक, दो रेड के बाद, एक ब्लैक, फे दो रेड और दो ब्लैक एक, लास्ट के दो प्लैक, यह हमारी रो कम्प्लीट होगी है, रो टेंथ, दो ब्लैक, यह पूरा उपर फ्लैश हो रहा है, अब इससे चक कर सकते हैं, जी ब्लैक के बाद, यह हमारी रो भी आप इसी तरह से कम्प्लीट करेंगे, आपको जो है पैटर्न उपर, इसी तरह से, आगे तक बारा ब्लैक के बाद, आत बंडेक, दो रड्ट, थे प्लैक, एक रड्ट, थे रडल, छाइब 4 black, 4 black, 11 throw है हमारी है, 4 black, 1 green, 3 black, 2 red, 1 black, 2 red, 1 black, 2 red, इसी तरह से आपको पैटिन उपर शोग हो रहा है, आप इसी से चेक कर सकते हैं, 2, 12, 5 red, 3, 5 black, 3 red, 1 black, 3 red, 10 black, 1 green, 11 black, 3 green, इसी तरह सकते हैं, 2 black, 1 green और 5 black, यह हमारी 12 throw पूरी होगी है, 13th row में 9 black बनेंगे, 3 green, फिर 25 black, फिर 1 red, और 23 फंदे जो है लास्ट तक, वो पूरे की पूरे black बनेंगे, इस तरह से हमारा यह 13th row में यह डिजाइन कंप्लीट हो गया है, और आप इसको स्वेटर कार्डीगन किसी में भी यूज़ कर सकते हैं, झाल में जैसके लाद हैं, आप झाल में में हूं कर दिए gemacht को साणी को पूरे दोग बनेंगे, आप about the ring में में खूआ प्याना कर सकते हैं, सवे पूरे define the map बनेों बनेंगे, चांसे में तरहीकितिते हैं,